Insulin एक हार्मोन है जो खून में ग्लूकोज आने की अनुमति देता है, जिससे शरीर में ऊर्जा मिलती है। साथ ही ये हार्मोन रासायनिक संदेशवाहक होते हैं जो कुछ कोशिकाओं या टिश्यूज को एक निश्चित तरीके से कम करने का निर्देश देते हैं, जो शरीर में किसी विशेष कार्य का समर्थन करते हैं। लेकिन Insulin से जुड़ी जब कुछ गड़बड़ियां होने लगती हैं तो शरीर में कई काम प्रभावित होने लगते हैं। आइए जानते हैं कैसे। नंबर एक, किडनी फेलियर का खतरा बढ़ता है। Insulin की कमी से हाइपरग्लाइकेमिया हो जाता है, जो कि आपकी किडनी के कामकाज को प्रभावित कर सकता है। इससे कई बार किडनी काम करना बंद कर सकती है और आपका किडनी फेल हो सकता है। इसके अलावा Insulin आपके खून में शुगर को भी नियंत्रित करता है। ये बढ़ा हुआ शुगर आपके हृदय, गुर्दे, आंखों और मस्तिष्क सहित आपके शरीर के कई हिस्सों में समस्याएं पैदा कर सकता है और यह भी गुर्दे की बीमारी और गुर्दे की विफलता का कारण बन सकता है। नंबर दो, डायबिटीज की बीमारी। Insulin की कमी से क्या होता है? तो ज्यादातर लोग कहेंगे कि डायबिटीज होता है। दरअसल Insulin की कमी से हमारा शरीर शुगर नहीं पचा पाता, जिससे खून में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है और आपको डायबिटीज हो जाता है। ऐसे में Insulin के काम काज तेज करने के लिए दवाएं और ब्लड शुगर कंट्रोल करने के लिए कई सारी चीजों की मदद लेनी पड़ती है। नंबर तीन, पैनक्रियाज हो सकता है। Insulin की कमी आपके पैनक्रियाज के काम काज को भी प्रभावित करती है और पैनक्रियाज का कारण बनती है। दरअसल Insulin पैनक्रियाज से प्रोड्यूस होता है और जब ये बंद हो जाता है तो पैनक्रियाज में एक सूजन पैदा होती है, जिसे हम पैनक्रियाज कहते हैं। ये फिर ऑटो इंजेस्टेशन को रोकता है और दूसरी समस्याओं को बढ़ाने लगता है। नंबर चार, मोटापा बढ़ाता है। Insulin एक रासायनिक संदेशवाहक है, यानी कि जो कोशिकाओं को खून से ग्लूकोज यानी चीनी को अवशोषित करने का मैसेज देता है। पैनक्रियाज में कोशिकाओं के समूह आइलेट्स नामक हार्मोन का उत्पादन करते हैं और शरीर में ब्लड शुगर के स्तर के आधार पर मात्रा निर्धारित करते हैं। ऐसे में जब Insulin की कमी होती है तो बॉडी शुगर सही से नहीं पचा पाती और यह मोटापा बढ़ने का कारण भी बन जाता है। नंबर पाँच, खराब प्रोटीन मेटाबॉलिज्म। Insulin ऊर्जा के लिए फैट या प्रोटीन तोड़ने में भी मदद करता है, लेकिन जब इसकी कमी होने लगती है तो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म यानी कि प्रोटीन पचने की प्रक्रिया भी गड़बड़ा जाती है। ऐसे में जब शरीर प्रोटीन को नहीं पचा पाता तो दूसरी अन्य समस्याएं जैसे कि कमजोर हड्डियां, मोटापा, क्रेविंग का बढ़ना, मांसपेशियों से जुड़ी समस्या और हेयर फॉल आदि होने लगता है। दोस्तों, यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।